केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के बजट भाषण में अलग अलग वर्ग के जो लोग हैं उम्मीद कर रहे थे कि उनको कुछ ना कुछ राहत मिलेगी। किसान जो हैं वो भी उम्मीद कर रहे थे कि उनकी लंबे वक्त से जो मांगे हैं वो इस बजट में पूरी होंगी। क्या मिला किसानों को, क्या किसान संतुष्ट हैं, इस पर बात करने के लिए मेरे साथ इस वक्त हरियाणा के यमुनानगर जिले के किसान मौजूद हैं और हम ससोली गांव है यमुनानगर में, वहां पर मौजूद हैं। आप ये बताइए, बजट भाषण आपने सुना, आप संतुष्ट हैं किसानों के लिए जो ऐलान किए गए हैं?
देखिए, इस बार का बजट भी पिछले वाले बजट जैसा ही था। जैसा कि पिछले बजटों में भी किसान के लिए कुछ नहीं था और इस बजट में भी किसान के लिए कुछ नहीं आया। सिर्फ किसान को और ऋणी और कर्जदार करने की बात की गई। सर, अ, किसान को इस टाइम ऋण की नहीं, सर, अ, किसान को इस टाइम अपने फसलों के रेट की ज़रूरत है। अगर किसान को अपनी फसलों का रेट पूरा मिलेगा, जो ऋण पहले ही किसान के ऊपर चढ़ा हुआ है, कर्जमंद हुए पड़े हैं किसान, तो उस ऋण को चुका पाएगा। सरकार किसान किसान को और अपाहिज बनाना चाह रही है और ऋणी करना चाह रही है। तो इस बजट से साफ पता चलता है कि इस सरकार को किसान से कोई लेना देना नहीं है, कोई मतलब नहीं है। ये सरकार सिर्फ अपना राजनीतिक फ़ायदा हर जगह देख रही है। जैसा अभी आपने हरियाणा में देखा कि हरियाणा सरकार ने जोर ज़बरदस्ती से किसान संगठनों ने मदद की किसानों की, तब जाके ये दस रुपये छीनने में हम कामयाब हुए हैं। ये सरकार ने दस रुपये दिए नहीं है, ये दस रुपये किसान संगठनों ने या किसानों की मदद से छीने गए हैं। अब आप देख लीजिए, सूखी लकड़ी का रेट भी सात रुपये प्रति किलो है और किसान का रस भरा गन्ना उसका रेट है तीन रुपये साठ पैसे, जिसका किसान ने, सरकार ने किसान को दस पैसे प्रति किलो का दिया है। अब आप हिसाब लगा लीजिए, दस पैसे प्रति किलो की बढ़ोतरी में किसान कहाँ से अपना ऋण उतार लेगा। और ये सरकार कह रही है हम किसानों को और ऋण देंगे। ऋण तो पहले ही किसान के सर तक आ चुका है। तो कि-, किसान को ऋणों की नहीं, किसान को अपनी फसलों के दाम की जरूरत है, जिसमें सरकार पूरी तरह विफल हो चुकी है।
अच्छा, आप ये बताइए, जो बड़ी मांगे थी, स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट लागू हो और एमएसपी की पक्की गारंटी हो कि एमएसपी पर ही फसल बिकेगी, इन मांगों को लेकर आप उम्मीद कर रहे थे बजट में कि कुछ आएगा?
आ, बिल्कुल हमें उम्मीद थी। किसान आंदोलन भी जो समाप्त करवाया गया था, हमारे को कहा गया था कि एमएसपी का कानून बनेगा, समर्थन मूल्य पर आपकी फसल बिकेगी। हमें उम्मीद थी कि अब की बार बजट में लेकर आएंगे, एक बजट लेके आएंगे कि इतना करोड़ रुपया किसान की फसल के लिए खरीदने के लिए, लेकिन खाली हाथ, सिर्फ हिस्से आया हमारे कर्ज, कर्ज हिस्से आया। आज बात करते हैं मोटे अनाज की, मोटा अनाज तो हम भी पैदा कर लेंगे, लेकिन उसको बेचेंगे कहाँ, सरकार खरीदती कहाँ है। हमारे को कहा गया कि पानी बचाओ, आप मक्की की फसल उगाओ। हमने मक्की पैदा की, मक्की की फसल उगाई, लेकिन रिकॉर्ड है कि एक भी किलो सरकार ने खरीदी हो, बता तो दो, उसको लेके कहाँ जाएं? हम तिलहन फसलें लगाएंगे, बेचेंगे मोटे अनाज, लेकिन बेचेंगे कहाँ? आज जंगली जानवर इतने हो चुके हैं।
यानी मोटे अनाज पे भी एमएसपी तय हो।
एमएसपी तय हो, एमएसपी तो है, लेकिन खरीदने की गारंटी नहीं है। ये गारंटी होना कि सरकार खरीदेगी उस रेट पर, गारंटी तो नहीं है। एमएसपी तो तय है लेकिन मिलता नहीं, बेचें कहाँ, हमें तो यही नहीं पता।
अच्छा, आप ये बताइए, बजट भाषण आपने भी सुना, सारी बातें सुनी, किसानों के लिए जो ऐलान किए गए हैं, आप मानते हैं कि बजट में किसानों का ध्यान रखा गया है?
ऐसा जी, ये सरकार करती है मन की बात, अपनी मन की बात कर जाती है और जो मन की बात होती है वो होते हैं जुमले। इस बार भी जो निर्मला सीतारमण जी हैं वो किसानों के लिए जुमले छोड़ के चली गई। अब भी हमारे साथी ने बताया कि बात कर्ज देने की हो रही है, किसान को इतना समर्थ नहीं किया जा रहा कि वो कर्ज उतार दे। बात हुई छः हज़ार करोड़ की, बात हुई चौबीस हज़ार करोड़ की, हज़ार करोड़ों की बातें सिर्फ हवा में करते हैं, किसान तक कुछ नहीं पहुंचता। अभी लेटेस्ट बात भी उन्होंने बताई कि दस पैसे गन्ने में दे दिया, किसान क्या करेगा। तो इन बातों से किसान का पेट भरने वाला नहीं है। अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो किसान को इतना समर्थ करो कि अगर वो कर्ज भी लेता है तो उतारने का वो गुर्दा रखे, वो उस कर्ज को उतार सके। अब इन्होंने लिमिट बढ़ाई है टैक्स की, सात लाख रुपए कर दी है। किसान का कृषि कार्ड चलता है, उस पर लिमिट है कि चार परसेंट तक का ब्याज हम तीन लाख की रकम तक दे सकते हैं। आज महंगाई इतनी बढ़ गई है, डीजल सौ रुपये के पास है, यूरिया कितना महंगा हो चुका है, ट्रैक्टर कितने महंगे हो चुके हैं। क्या तीन लाख रुपए में किसान अपने खेत को पाल सकता है? और वो अगर नहीं पाल सकता तो फिर वो तीन लाख रुपए भी ले लेता है और आड़ती से भी कर्ज उठा लेता है, और उसके बाद ना वो आड़ती का कर्ज उतार पाता है, ना वो तीन लाख रुपए दे पाता है। तो किसान के लिए सरकार को कुछ सोचना चाहिए। हमारा कृषि प्रधान देश है, अगर कृषि प्रधानी नहीं रहेगी तो ये जो लॉबीज चल रही हैं, जो हमारे किसान की ज़मीन को छीनना चाहती हैं, जैसे अब सरकार ने बोला कि हम कर्ज देंगे, ये तो वही सरमाएदार वाली बात होगी जैसे छोटू राम जी ने पहले वही खाते पड़वाए थे, हमें कर्ज देंगे, हमारी ज़मीनें कुर्क करेंगे, कुर्क करके ये बिजनेस क्लास को देंगे, किसानी ख़त्म कर देंगे और सारी चीज़ को कमर्शलाइज कर देंगे।
तो आप खुश नहीं हैं बजट से?
बिल्कुल खुश नहीं है जी हम इस बात।
तो ये आ, किसान हैं हरियाणा के यमुनानगर जो जिला है वहाँ का ससोली गांव है। यहाँ के किसान हर तरह के जो किसान के मुद्दे हैं उनको लेकर काफ़ी एक्टिव रहते हैं, आंदोलन में भी शामिल हो चुके हैं और ये सीधे तौर पे कह रहे हैं कि बजट के अंदर किसानों के लिए कोई भी बड़ा ऐलान सरकार ने नहीं किया है। कर्जा देने की बात की जा रही है, किसानों को क्रेडिट कार्ड देने की बात की जा रही है, लेकिन वो सब किसानों के सिर पे और कर्जा बढ़ाने की बात की जा रही है। और किसान जो है हरियाणा के, वो सीधे तौर पे कह रहे हैं कि उन्हें उम्मीदें काफ़ी थी, लेकिन इस बजट में उन्हें मिला कुछ भी नहीं है। यमुनानगर से कैमरामैन बीर सिंह के साथ मोहित मल्होत्रा, टीवी नाइन भारत।